ये विंडो के ऊपर जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये किस टाइप का स्ट्रक्चर है? क्या नाम है इस स्ट्रक्चर का? क्या आप जानते हैं इस बात को? क्या ये एक टाइप का आर्च है? एक आर्च और एक बीम में क्या डिफरेंस होता है? एक आर्च और एक कर्व्ड बीम में क्या डिफरेंस होता है? एक नॉर्मल बीम और एक कर्व्ड बीम में क्या डिफरेंस है? क्या इस टाइप का शेप ही हमेशा आर्च का होता है क्या? क्या मैं इस टाइप के कोई स्ट्रक्चर को कर्व्ड बीम बोल सकता हूँ? डिपेंड करता है एंड कंडीशन पे, डिपेंड करता है सपोर्ट किस टाइप का आपने प्रोवाइड करा है। यदि मैं दोनों तरफ हिंज प्रोवाइड कर देता हूँ तो ये एक आर्च हो जाएगा, और यदि एक तरफ हिंज और एक तरफ रोलर सपोर्ट आपने प्रोवाइड करा है तो वो एक कर्व्ड बीम है। तो ऐसा क्यों बोल रहे हैं हम सर? शेप तो यही हमें दिख रहा है, हमें तो यही पता है कि सर इस टाइप का जो कोई भी स्ट्रक्चर होता है वो आर्च होता है, लेकिन वो आर्च नहीं, वो कर्व्ड बीम है। तो दोनों में क्या डिफरेंस है? एक नॉर्मल बीम की जगह हम हमेशा आर्च को क्यों प्रीफर करते हैं यदि हेडरूम हमारे पास प्रॉपर अवेलेबल है तो? क्यों हम ये कहते हैं कि सर आर्च में कंक्रीट को हम बेटर वे में यूज कर पा रहे हैं एज कंपेयर टू बीम? यदि अननोन मेंबर फोर्स की बात करें, एक सिंपली सपोर्टेड बीम है या कोई भी फिक्स्ड बीम है, यदि मैं किसी एक सेक्शन से कट करता हूं मुझे तीन फोर्सेस दिखते हैं, axial force, shear force and moment. किसी एक आर्च को किसी सेक्शन से कट करते हैं, अगेन तीन फोर्स दिखेंगे, axial thrust, radial shear and moment. जब दोनों में इंटरनल फोर्सेस सेम है तो फिर क्या रीजन हो सकता है कि आर्च सर इकोनॉमिकल होता है एज कंपेयर टू बीम? ये सब बातों को जानने के लिए आपको ज्वाइन करना होगा प्रतिज्ञा बैच, जिसमें कल से स्टार्ट होने जा रही है structure analysis class morning 7:30 AM।